omsanti. आज आपके सामने प्रस्तुत है मुरादाबाद से brahmakumari डॉक्टर कुमकुम मेहरोत्रा का स्वकथित अनुभव। राजयोग मेडिटेशन की उपलब्धियाँ अनेक हैं। कहाँ तीन वर्ष पहले मुझे ध्यान योग का सही मतलब भी नहीं पता था, परंतु अब बाबा की प्रेरणा से अलग-अलग स्कूलों में जाकर बच्चों को मेडिटेशन सिखाना शुरू कर दिया है। पहले बहुत बार खाली समय में समझ ही नहीं आता था कि कैसे बोरियत दूर भगाएँ। अब इसकी कोई दरकार नहीं, परमानेंट गाइड जो साथ में है। इतनी राहें हैं सेवा की जो 24 घंटे भी कम पड़ जाते हैं। पहले मेरी नींद 8 से 9 घंटे से कम में पूरी नहीं होती थी। नींद की गोलियाँ भी खानी पड़ती थीं। अब 6 घंटे में ही नींद पूरी हो जाती है। इन 3 सालों में नींद की दवा की कभी आवश्यकता ही नहीं पड़ी। अमृत वेले योग अभ्यास भी होने लगा। मुझे लगता था कि सम्मान शरीरधारियों से मिलने की चीज़ है, परंतु अब समझ में आया कि सम्मान की परिभाषा क्या है। पहले घर में खाना बनाने वाली के साथ मेरा अक्सर झगड़ा हो जाता था, जिसके फलस्वरूप दोनों का ही मूड अपसेट हो जाता था। अब मेरे व कर्मचारियों के बीच में बहुत मधुर संबंध हैं। इस प्रकार जो मानसिक संतोष प्राप्त हुआ है उसे ही स्वर्गिक आनंद की संज्ञा दी जाएगी। मुझे बचपन से माइग्रेन होता था, जो अब 99% तक ठीक हो चुका है। पैरों में फेशियाइटिस नामक तकलीफ थी, जिसके इलाज में हर उम्मीद छोड़ चुकी थी। रूहानी सर्जन ने इस तकलीफ को भी 100% तक ठीक कर दिया है। राजयोग कोर्स करते समय मैंने स्वयं कोशिश शुरू कर दी थी कि कैसे अपने मस्तक में, भ्रिकुटी में और बाबा को आकाश से परे परम धाम में देखना है। ड्राइविंग के समय में जैसे ही बाबा को याद करती हूँ तो एक किरण सदा मुझे मस्तक में छूते हुए साथ-साथ चलती है। 5 वर्ष पूर्व मेरी बेटी की डिग्री सर्टिफिकेट की फाइल, जो कि मैंने बहुत संभाल कर रखी थी, घर भर में ढूँढने से भी कहीं नहीं मिल रही थी। हमने यह मान लिया था कि वह कहीं खो गई है या फिर फाइल चोरी हो गई है। एक दिन सुबह 5 बजे मेडिटेशन के दौरान मैंने बाबा से पूछा, प्यारे बाबा बताइए ना, कहाँ रखी है वो फाइल? बाबा ने मुझे संकल्प दिया और उसी स्थान पर फाइल अंततः मिल गई। अब बाबा की और निमित बहन की पालना से हमारे यहाँ डिवाइन मेडिटेशन हॉल बन गया है, जिसमें सभी धर्मों के मरीज रूहानी और जिस्मानी इलाज के लिए आते जाते हैं। और अब समय है आज के टिप ऑफ द डे का।
चाय बनाने के बाद चाय पत्ती को हल्का सा धो लें। इसे धो करके एक छोटे से मटके में इकट्ठी करें। रोज़ रोज़ जैसे ही आप चाय बनाते हैं, इस चाय पत्ती को धो करके उस मटके में इकट्ठा करते जाएं। इसके बाद एक से डेढ़ महीने में यह चाय पत्ती खाद में परिवर्तित हो जाएगी। इस खाद को आप अपने फ्लावरिंग प्लांट्स में दे सकते हैं। आपका गमला फूलों से भर जाएगा। omsanti.